दोस्तों, कहीं ना कहीं आपने भी मुख्यमंत्री sikho kamao yojana के अंतर्गत फॉर्म डाले होंगे और आपने भी जो है वो सेक्टर में अप्लाई किया होगा। तो अभी तक आपका पेंडिंग दिखा रहा है, 10, 15, 20 दिन से ऊपर हो चुका है, पर अभी तक ये पेंडिंग जो है वो क्लियर नहीं हो रहा है। तो क्या कारण हो सकता है कि ये पेंडिंग क्लियर क्यों नहीं हो रहा है? तो चलिए आज इस विषय में बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dipesh Gour में। दोस्तों, अभी तक आपने हमारे YouTube channel Dipesh Gour को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ऑल पर क्लिक करें, क्योंकि आपको सब्सक्राइब करने का एक भी पैसा नहीं देना और आपको बेनिफिट ये रहेगा कि हम जब भी योजना, किसी योजना से संबंधित किसी भर्ती से रिलेटेड वीडियो डालते हैं तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। तो यहाँ पर हम चलते हैं सीधे, हमने लॉगिन करके रखा और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने टोटल 63 एक सेक्टर में जो आवेदन किया था और हमने कब किया था, 10/8/8/2023 को किया था और आज 21 तारीख हो चुकी है, फिर भी हमारे आवेदन यहाँ पर कंफर्म नहीं बता रहे हैं। तो क्या कारण हो सकता है, उसी संबंध में आज आपको जानकारी देने वाले हैं। जैसे हम पहले किसी भी को ओपन करते हैं तो यहाँ पर व्यू पर जैसे ही एक क्लिक करते थे यहाँ पर आपको देखने को एक स्टेटस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कोर्स की क्षमता, कोर्स में कुल कर्मचारी की संख्या कितनी थी, 7,393, ठीक है, 7,393 थी। और जैसे कि मैंने आपको एक वीडियो पहले भी डालकर बताया था कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जो है वो 22 तारीख को इस योजना का शुभारंभ करने वाले हैं, मतलब ज्वाइनिंग लेटर देने वाले हैं। तो किन किन लोगों को ज्वाइनिंग लेटर देंगे, हमारा तो अभी तक पेंडिंग बता रहा है, ठीक है। ऐसे युवा जिन्होंने अप्लाई किया और वहाँ पर सिलेक्टेड बाय कैंडिडेट या कंफर्म लिखा आने लगा है, उनको एक तो ज्वाइनिंग लेटर देंगे और दूसरा उन लोगों को ज्वाइनिंग लेटर देंगे जैसे कि आपके में अभी भी पेंडिंग बता रहा है, ठीक है, जैसे कि आपके में अभी भी पेंडिंग बता रहा है, फिर भी यहाँ पर आपने अप्लाई किया फिर भी पेंडिंग बता रहा है, पर कुछ सेक्टर या कुछ कंपनियां ऐसी हैं जहां पर अधिक आवेदन होने की वजह से उन्होंने सभी के पास जब एक्सेप्टेड बाय कैंडिडेट की लिंक भेजी और उन्हें फिर करना पड़ता ई सिग्नेचर। ई सिग्नेचर कई ने नहीं किया तो उन्होंने इसका एक का उपाय निकाला कि हम सबसे पहले उन्हें फ़ोन करते हैं, जिस भी युवा ने उनके पास कॉन्ट्रैक्ट भेजा है उनके पास पहले हम कॉल करते हैं, कॉल करके उन्हें बुला लेते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। तो ऐसे युवा जिनका पेंडिंग तो दिखा रहा है पर उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका है, उन्हें भी ज्वाइनिंग लेटर दिए जाएंगे। 22 तारीख को कार्यक्रम है, ठीक है, जैसे कि कल ही कार्यक्रम है, वीडियो हम फिर से आपको दिखा देंगे एक बार, ठीक है। इस वीडियो के बाद हम उस वीडियो को भी अपलोड कर देंगे ताकि आप सभी भी उसे एक बार सुन सकें।
तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम सबसे पहले इसके होम पेज पर जाते हैं, वहाँ पर आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। आपके सारे डाउट क्लियर हो जाने वाले हैं, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। आपको मतलब है इससे टोटल रिक्त पद कितने कितने युवाओं को प्रशिक्षण दिया जाएगा, तो 68,615 युवाओं को प्रशिक्षण दिया जाएगा। और आवेदन कितने युवाओं ने करा, ये सबसे मेन बात है, तो 8,65,946 युवाओं ने आवेदन किया है। तो आप यहाँ खुद से समझ सकते हैं कि हमारा पेंडिंग अभी तक क्यों दिखा रहा है, क्योंकि 8.5 लाख प्लस युवाओं में से केवल 68,000 युवाओं को ही प्रशिक्षण दिया जाएगा। कुल मिलाकर ये योजना एक तरीके से फेल हो चुकी है, क्योंकि इसमें 8 लाख 8.5 लाख युवाओं ने आवेदन तो कर दिया, पर शिवराज सरकार द्वारा इनमें केवल 68,615 ही आपको प्रशिक्षण के लिए कैंडिडेट सिलेक्ट किए जाएंगे। तो यहाँ पर हमने 63 प्लस कंपनियों में आवेदन किया, पर हमारे पास एक भी सिलेक्टेड बाय कैंडिडेट लिखा हुआ नहीं आ रहा है। हमने 63 प्लस सेक्टर में अप्लाई किया, फिर भी हमारा यहाँ पर सभी जगह पेंडिंग ही दिखा रहा है। ठीक है, मैंने जितने भी आवेदन किए उसमें जितने भी सेक्टर में अप्लाई करने का ऑप्शन आ रहा था मैंने सभी में अप्लाई किया, क्योंकि मुझे पहले से पता था कि 8.5 लाख युवाओं में से केवल 68,000 युवाओं को ही प्रशिक्षण दिया जाएगा। तो इसलिए दोस्तों अगर आपने 1 से 2 सेक्टर में भी अप्लाई किया तो उसमें बहुत कम चांस है, पर ऐसे अगर आपने ऐसे सिलेक्टेड सेक्टर में अप्लाई किया है जिसमें कि बहुत कम लोगों ने अप्लाई किया है, तो आपका सिलेक्शन यहाँ पर प्रशिक्षण के लिए हो सकता है। इसमें अगर कोई अपडेट आती है तो सबसे पहले हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे, पर अभी तो इतना ही अपडेट है कि इसमें आपको वेट करना है, बाकी हम कुछ नहीं कर सकते हैं। पेंडिंग दिखा रहा है तो दोस्तों, और जैसे एक्सेप्टेड बाय कैंडिडेट लिखा आता है आपको तुरंत ई सिग्नेचर इसमें कर देना है। तो दोस्तों ऐसी ही अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिए, बेल आइकन को ऑल पर क्लिक करें। और एक और इम्पोर्टेंट बात, अगर आपको कोई परेशानी या कोई क्वेश्चन आपको मन में है या कोई डाउट है तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर ज्वाइन हो जाइए। व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी, वहां से आप ज्वाइन हो सकते हैं। और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि आप सभी को यह जानकारी लग सके कि पेंडिंग क्यों बता रहा है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।